नमस्कार दोस्तों, हम सेशन की शुरुआत न करने से पहले आप लोगों से एक अपील करते हैं कि आप लोग इस सेशन को अधिक से अधिक लो, लोगों तक शेयर और सब्सक्राइब करें। तो हम देरी न करते हुए आयत के चैप्टर चालू करते हैं। अब इससे बाहर बाहर कुछ नहीं आएगा आप लोगों को DELED में। तो आयत, आयत इंग्लिश में RECTANGLE कहते हैं इसे। आयत चार भुजाओं से घिरी हुई वह आकृति जिसमें आमने सामने की भुजाएं समांतर हो तथा बराबर हो, प्रत्येक कोण समकोण हो, उसे आयत कहते हैं। अब फिगर देखिए, ये आयत का फिगर है। इसमें ए बी बराबर एल दिया है, ए बी सी डी बराबर बी एल है, बी सी बराबर बी है, ए डी बराबर बी है और प्रत्येक कोण नब्बे अंश के हैं, इसलिए आयत है। आयत के विकर्ण आपस में बराबर होते हैं। आयत के मैक्सिमम दो ही विकर्ण हो सकते हैं। नोट पॉइंट देखिए, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। आयत के विकर्ण आपस में बराबर होते हैं, अर्थात ए सी बराबर बी टी। फिगर से देखिए, ये जो ए सी है और बी डी के बराबर होंगे केवल आयत में। आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। अब एक न्यूमेरिकल देखते हैं। क्वेश्चन दिया है, आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करो जिसकी लंबाई दस सेंटीमीटर चौड़ाई आठ सेंटीमीटर हो। तो आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है, सूत्र बताएं पहले ही, लंबाई गुणे चौड़ाई। तो लंबाई दिया दस सेंटीमीटर और चौड़ाई दिया आठ सेंटीमीटर, तो दस गुणे आठ अस्सी वर्ग सेंटीमीटर या सेंटीमीटर स्क्वायर भी लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक आयत का क्षेत्रफल एक सौ अस्सी वर्ग सेंटीमीटर है तथा उसकी लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर, तो आयत की चौड़ाई बताओ। चौड़ाई इसमें पूछना, कहीं लंबाई पूछ लेगा। इसी तरह इसमें क्वेश्चन बनते हैं, सारे क्वेश्चन न करा पाएंगे क्योंकि आप लोग सेशन को सब्सक्राइब और शेयर नहीं कर पा रहे हैं अधिक। तो मैक्सिमम सौ भी व्यूज नहीं हो रहे हैं तो क्या पढ़ाएं इसमें। तो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। माना कि आयत की चौड़ाई एक सेंटीमीटर, आयत का क्षेत्रफल पंद्रह गुणे, आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई, तो लंबाई दिया है पंद्रह सेंटीमीटर, चौड़ाई एक्स माने तो पंद्रह गुणे एक्स, तो आयत का क्षेत्रफल दिया है एक सौ अस्सी, पंद्रह गुणे एक्स बराबर एक सौ अस्सी। और पक्षांतर कर लाएंगे, पंद्रह एक्स इधर लाएंगे और एक सौ अस्सी इधर रहने देंगे।
अब यक्स बराबर एक सौ अस्सी बटे पंद्रह होगा, जब भाग देंगे पंद्रह बरहिया में एक सौ अस्सी तो यक्स बराबर बारह आ गया, तो आयत का चौड़ाई कितना माने थे यक्स, यक्स बराबर बारह सेंटीमीटर, यही आप लोग का आंसर होगा। अब आते हैं परिमाप। परिमाप क्या होता है? तो परिमाप किसी किसी भी चीज़ का परिमाप उसकी भुजाओं का योग होता है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। किसी जैसे त्रिभुज लेंगे तो उसके तीनों भुजाओं का, पंचभुज लेंगे उसके पांचों भुजाओं का योग। तो हम लोग इसमें आयत पढ़ रहे हैं तो आयत के बारे में ही जान लेते हैं। आयत का परिमाप, परिमाप को परिमित भी कहते हैं। तो आयत में चार भुजाएं होते हैं तो चारों भुजाओं का योग। तो एक फिगर मान लीजिए, ये फिगर है आयत का, जिसमें लंबाई एल चौड़ाई बी है। तो लंबाई को एल से डिनोट करते हैं, चौड़ाई को बी से डिनोट करते हैं। तो आयत का परिमाप क्या होता है? चारों भुजाओं का योग। तो चारों भुजा कौन है? एक ए बी हो गया, एक बी सी हो गया, एक सी डी हो गया, एक ए डी हो गया। चारों का जोड़ A B plus B C plus C D plus A D. तो ए बी बराबर एल, बी सी बराबर बी, सी डी बराबर एल, ए डी बराबर बी है। तो जोड़ेंगे दो एल दो बी, तो उसके बाद दो कॉमन लेंगे तो बचेगा एल धन बी। तो आयत का परिमाप होगा दो गुणे दो कोष्ठक में लंबाई धन चौड़ाई, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, लंबाई धन चौड़ाई। अब इसका क्वेश्चन देख लेते हैं। एक आयताकार भूखंड की लंबाई चार मीटर तथा चौड़ाई तीन मीटर है, तो भूखंड का परिमाप बताइए। तो हल है, आयत का परिमाप क्या होता है? दो कोष्ठक में लंबाई धन चौड़ाई। तो दो लंबाई कितना दिया चौदह, चौड़ाई कितना दिया तीन, चौदह तीन सत्रह, सत्रह गुणे दो चौंतीस। तो आयत का परिमाप आ गया चौंतीस मीटर, जो आप लोग का आंसर है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक आयताकार एक आयताकार खेत का परिमाप चार सौ अस्सी मीटर है। हर एक तरफ का तरह का क्वेश्चन हम करा दे रहे हैं आप लोग को। एक आयता खेत आयताकार खेत का परिमाप चार सौ अस्सी मीटर और उसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात पाँच अनुपात तीन है, तो आयताकार खेत की लंबाई और चौड़ाई बताइए। तो मान लीजिए लंबाई पाँच एक्स चौड़ाई तीन एक्स है, तो आयत का परिमाप का सूत्र क्या होता है? दो कोष्टक में लंबाई धन चौड़ाई। तो आयत का परिमाप दिया चार सौ अस्सी मीटर बराबर दो कोष्टक में लंबाई कितना माने है पाँच एक्स, चौड़ाई तीन एक्स, तो पाँच एक्स धन तीन एक्स। तो इधर पक्षांतर करिए, पाँच तीन आठ, आठ गुणे दो बराबर चार सौ अस्सी।
अब यहाँ से आठ दूनी सोलह, सोलह बराबर चार सौ, सोलह एक्स बराबर चार सौ अस्सी, एक्स बराबर चार सौ अस्सी बटे सोलह, तो भाग देंगे तो आएगा तीस, जो कि एक्स बराबर तीस आ गया। तो आयत की लंबाई कितना माने हैं पाँच एक्स, तो पाँच एक्स गुणे पाँच गुणे तीस में एक्स का मान कितना है तीस, तो पाँच गुणे तीस बराबर डेढ़ सौ मीटर। आयत की चौड़ाई देखते हैं, आयत की चौड़ाई माने है तीन एक्स, तो तीन गुणे तीस एक्स, तीन एक्स माने हैं तो एक्स का मान कितना आया है तीन गुणे तीस बराबर नब्बे मीटर। तो आयत की लंबाई डेढ़ सौ मीटर, चौड़ाई नब्बे मीटर है। अब आते हैं आयत के विकर्ण की लंबाई। इसका फार्मूला देख लीजिए कैसे विकर्ण की लंबाई ज्ञात की जाए। विकर्ण की लंबाई क्या होती है? विकर्ण की लंबाई ए बी सी डी एक त्रिभुज, ए बी सी डी एक वर्ग है, आयत है, ए बी सी डी एक आयत है, इसके विकर्ण एक मिला देते हैं तो त्रिभुज आयत ए बी सी डी का विकर्ण बी डी हुआ। समकोण त्रिभुज ए बी डी में ये समकोण त्रिभुज बना आप लोग का, क्योंकि ये आयत का प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है, तो एक समकोण त्रिभुज बना। समकोण त्रिभुज में होता है कर्ण स्क्वायर बराबर, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। तो पाइथागोरस प्रमेय से आएगा कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर क्या ए बी स्क्वायर, लंब स्क्वायर ए डी स्क्वायर। तो आधार कितना माने गया एल, एल का स्क्वायर और लंब कितना माना गया बी, तो बी का स्क्वायर, तो बी डी बराबर करणी में जब यहाँ से करणी पक्षांतर होगा तो इस बगल करणी आ जाएगा एल स्क्वायर, एल स्क्वायर धन बी, बी स्क्वायर का अंडर रूट। तो आयत का विकर्ण क्या होगा, आयत का विकर्ण बराबर होगा लंबाई स्क्वायर प्लस चौड़ाई स्क्वायर का under root. Very very important, आप लोग को निगमन भी जानिए इसी तरीके से किया जाता है। अगर कहीं पूछ ले किसी छोटे बच्चों को बताना हो तो इस तरह बता सकते हैं आप लोग। एक आयत की लंबाई दिया बारह मीटर, क्वेश्चन है देख लीजिए, और चौड़ाई दिया पाँच मीटर, तो आयत के विकर्ण की लंबाई बताओ पूछा है। तो आयत का विकर्ण बराबर होता है लंबाई स्क्वायर प्लस चौड़ाई स्क्वायर का अंडर रूट। तो लंबाई दिया था पन बारह, बारह तो बारह के स्क्वायर, चौड़ाई दिया पाँच, पाँच का स्क्वायर, बारह के स्क्वायर सौ चौवालीस, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, तो एक सौ चौवालीस से पच्चीस एक सौ उनहत्तर, तो एक सौ उनहत्तर का अंडर रूट, एक सौ उनहत्तर का मान जब बाहर निकलेगा तो तेरह मीटर इसका आंसर होगा। आयत के विकर्ण की लंबाई तेरह सेंटीमीटर होगी, आयत की विकर्ण की लंबाई।
तेरह सेंटीमीटर। अगर यहीं में अगर विकर्ण की लंबाई दी होती है, उसी दूसरे टाइप के क्वेश्चन इसी में देख लीजिए। आयत के विकर्ण की लंबाई दी हो और चौड़ाई न दिया रहता तब क्या करते हैं, तो आयत के विकर्ण बराबर क्या होता है, लंबाई धन स्क्वायर प्लस चौड़ाई स्क्वायर का अंडर रूट। तो आयत का विकर्ण तेरह मीटर दिया रहता तो लंबाई बारह दिया रहता और चौड़ाई एक्स मान लेते हैं, तो बारह स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर का अंडर रूट, दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर वर्ग करने पर तो तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर हो जाएगा। जब इधर वर्ग किया जाएगा तो इसका करणी खत्म हो जाता है, बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस, एस का वर्ग इस एस स्क्वायर। जब एक सौ चौवालीस इधर लाएंगे तो एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चौवालीस बराबर एस स्क्वायर। जब एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चौवालीस जाएगा तो एस स्क्वायर बराबर पच्चीस बचेगा। जब दोनों पक्षों का वर्गमूल लेंगे तो एक्स बराबर पाँच, इसके चौड़ाई की लंबाई पाँच सेंटीमीटर आएगा। मैं आशा करता हूँ कि आप लोग को समझ में आ रहा होगा, ना आए आए रहे आएगा तो COMMENT कर दीजिएगा, हम फिर से सेशन ला सकते हैं या एमसीक्यू के रूप में करा सकते हैं क्वेश्चन केवल, लेकिन से व्यूज सौ से प्लस होना चाहिए। लोग आप लोग शेयर ही नहीं करते, कुछ कोई देखता ही नहीं, जैसे पता ही नहीं चले। तो अगला क्वेश्चन कराते हैं। एक आयताकार बाग 25 मीटर लंबा एवं 20 मीटर चौड़ा है, उसके अंदर 2 मीटर चौड़ा रास्ता बना है, तो रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात करो। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, कंपटीशन में भी पूछा जाता है। आप लोग टेट का पेपर देंगे तो उसमें भी ये क्वेश्चन रहेगा, ऐसे क्वेश्चन। तो इसका क्वेश्चन ध्यान से एक बार पढ़िए। एक आयताकार बाग 25 मीटर लंबा 20 मीटर चौड़ा, उसके अंदर 2 मीटर चौड़ा रास्ता बना है, रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात करो। तो इसका पहले फिगर हम आप लोगों को दिखाते हैं। जैसे ये है 25 मीटर खेत है, 25 मीटर कोई बाग है जो 25 मीटर लंबा है और 20 मीटर चौड़ा है।
तो इसके अंदर दो मीटर चौड़ा रास्ता बनाया जा रहा है। फिगर डरा नहीं हो रहा सही, आप लोग समझने का प्रयास करिएगा। जो एक दो मीटर चौड़ा है, इधर भी दो मीटर है, इधर भी दो मीटर है, इधर भी दो मीटर है, तो इसी तरह का फिगर बनेगा। इधर का रास्ते का क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना कि रास्ते कितना है, यही पूरा क्षेत्रफल की ज्ञात करना, कितने का रास्ता है पूरा, कितने मीटर क्षेत्रफल का। इसी तरह फिगर पहले आप लोग इसे, जैसे मेंसुरेशन का ही सवाल ऐसे फिगर समझने से ही लगता है, आप लोग फिगर समझ लीजिएगा अच्छे तरीके से, इसी तरीके कि इसका क्षेत्रफल निकालना है हमें। तो फिगर हम इसे ख़त्म करते हैं। इस फिगर से आप लोग माइंड मेकअप करिएगा। तो बाग की बाहरी लंबाई कितना दिया, पच्चीस मीटर। तो रास्ते रहित बाग की लंबाई जिसमें रास्ता निकल दिया निकाल दिया जाए तो बाग की लंबाई कितनी होगी, तो पच्चीस पच्चीस और इधर देखिए दो दो मीटर चौड़ा, दो इधर की लंबाई, दो इधर की लंबाई कम हो जाएगी तो पच्चीस में से चार घटाएंगे इक्कीस मीटर। इसी प्रकार रास्ता रहित बाग की चौड़ाई में भी दो इधर घटाएंगे, दो इधर भी घटाएंगे तो बीस में से चार गया सोलह। अब रास्ता सहित बाग का क्षेत्रफल पूरा जब पच्चीस लेंगे तब कितना क्षेत्रफल आएगा, पच्चीस गुणे बीस बराबर पाँच सौ मीटर स्क्वायर। अब रास्ता रहित बाग का क्षेत्रफल तो लंबाई कितना आया इसका इक्कीस और चौड़ाई सोलह, तो रास्ता रहित बाग का क्षेत्रफल इक्कीस गुणे सोलह बराबर तीन सौ छत्तीस मीटर स्क्वायर। तो रास्ते का क्षेत्रफल कितना आएगा, पाँच सौ में से जब तीन सौ छत्तीस घटा देंगे, पूरे क्षेत्रफल में से इतना क्षेत्रफल घटा देंगे, जो बचेगा वही तो रास्ते का क्षेत्रफल होगा। तो रास्ते का क्षेत्रफल में से पूरे क्षेत्र में से तीन सौ छत्तीस घटाएंगे, रास्ते का क्षेत्रफल आएगा एक सौ चौंसठ मीटर स्क्वायर, जो आप लोग का आंसर होगा। फिर से फिगर समझ लीजिए, जब पूरा पर एक बार पूरा का क्षेत्रफल निकालेंगे, उसके बाद नीचे वाले का क्षेत्रफल निकालेंगे, उसके बाद इसमें जब बड़े वाले इसमें से घटा देंगे, जो बचेगा वही ना रास्ते का क्षेत्रफल होगा। इसके लिए पच्चीस पच्चीस पहले का है, बीस इसका है, तो पच्चीस गुणे बीस बराबर पाँच सौ। जब फिर दूसरे वाले का क्षेत्रफल घटाएंगे, इसका दो, इसका दो, दो दो मीटर चौड़ा रास्ता है, तो चार पच्चीस में से चार घटाएंगे इक्कीस, और चौड़ाई में से दो दो घटाएंगे, बीस दिया तो सोलह बचेगा, इक्कीस सोलह यानी तीन सौ छत्तीस, तीन सौ छत्तीस रास्ता सहित रहित बाग का क्षेत्रफल होगा। तो, तो रास्ते का क्षेत्रफल बड़े वाले क्षेत्रफल में से छोटा वाला क्षेत्रफल घटा देंगे तो जो बचेगा वो रास्ते का क्षेत्रफल होगा। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है।
दिया है एक आयताकार बाग की, एक आयताकार बाग 125 मीटर लंबा एवं 100 मीटर चौड़ा है। इसके ठीक बीचों बीच लंबाई और चौड़ाई के समांतर चार मीटर चौड़े दो रास्ते बने हैं। दोनों रास्ते का कुल क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इसमें भी रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो फिगर पहले इसका एक बार फिर समझ लेते हैं, तब बनाते हैं क्वेश्चन। एक बाग है, इसके कहा है बीचों बीच चार सेंटीमीटर क्षेत्र का रास्ता है, इसको चौड़ाई के भी समांतर रास्ता है, दोनों के समांतर रास्ता है। तो आप लोग क्या करेंगे, कुछ सोचिए, उसके बाद हम बताते हैं। पहले हम पूरे का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो पूरे का क्षेत्रफल क्या होगा, दिया क्या एक सौ बीस पच्चीस मीटर लंबा और सौ मीटर चौड़ा है, जिसमें चार मीटर के रास्ते का के क्षेत्रफल है। तो पहले इसका क्षेत्रफल निकाल लीजिए। चित्र देखिए, एक इधर से है, एक इधर से है, एक इसके समांतर है, एक इसके समांतर है। तो लंबाई के समांतर रास्ते का क्षेत्रफल, तो लंबाई के समांतर पहले इसका क्षेत्रफल निकालेंगे, फिर चौड़ाई के समांतर क्षेत्रफल निकालेंगे, दोनों का क्षेत्रफल निकालेंगे, उसके बाद पूरे का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। लंबाई के समांतर बनाए गए रास्ते का कुल लंबाई 125 मीटर तथा चौड़ाई चार मीटर है। तब इसका पूरा क्षेत्रफल जो इस फिगर के बीचों बीच वाला है, पूरा इसका क्षेत्रफल निकाल रहे हैं। पहले इसका इसका कितना क्षेत्रफल आएगा, तो लंबाई कितना है एक सौ पच्चीस और चौड़ाई कितना है चार, तो एक सौ पच्चीस चौके पाँच सौ मीटर। तो लंबाई के समांतर रास्ते का क्षेत्रफल पाँच सौ मीटर होगा, यानी कि लंबाई के समांतर इसका क्षेत्रफल पाँच सौ होगा। अब फिर चौड़ी, इसी प्रकार चौड़ाई के समांतर रास्ते का क्षेत्रफल, तो चौड़ाई का देखिए, चौड़ाई ये है, तो इसका लंबा चौड़ाई दिया सौ और इसकी चौ इसकी लंबाई कितनी है चार सेंटीमीटर, चार मीटर, तो इसका क्षेत्रफल होगा जो चार सौ मीटर होगा चौड़ाई के समांतर का रास्ते का क्षेत्रफल। तो दोनों रास्ते का क्षेत्रफल कितना हो गया, उसका पाँच सौ आया समांतर वाले का, इसका चार सौ, तो दोनों का क्षेत्रफल नौ सौ मीटर स्क्वायर होगा। अब एक चीज़ सोचने वाली बात है जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है उसमें, अब यही फिगर में देखिएगा, ये लंबाई के समांतर, ये है चौड़ाई के समांतर, ये दोनों में पड़ा, इसका क्षेत्रफल हम लोग को घटाना पड़ेगा एक बार। तो इसमें भी फिगर में देख लीजिए रेखांकित, लेकिन चित्र में छायांकित रास्ते दोनों रास्ते में सम्मिलित है। ये जो रेड कलर से है ये दोनों में सम्मिलित है। इसके एक बार घटाएंगे तो छायांकित रास्ते का क्षेत्रफल, इसका चार मीटर लंबा है, चार मीटर चौड़ा, तो एक बार घटा देंगे सोलह मीटर। तो दोनों रास्तों का कुल क्षेत्रफल कितना आया था नौ सौ, नौ सौ में से सोलह घटा देंगे तो आएगा कितना आठ सौ चौरासी मीटर स्क्वायर, जो आप लोग का आंसर होगा। जी यहाँ नीचे पड़ जा रहा आठ सौ चौरासी, जब नौ सौ में से नौ सौ में से सोलह घटाएंगे छायांकित का क्षेत्रफल तो बचे बचेगा आठ सौ चौरासी मीटर स्क्वायर। तो आज के सेशन में बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि आप लोग को समझ में आया होगा। अगर नहीं आया होगा भी तो, तो आप लोग COMMENT KARIYEGA, हम इसका केवल एमसीक्यू लेकर आएंगे, खाली दस पंद्रह सवाल करा देंगे, आप लोगों का एकदम परफेक्ट तैयार हो जाएगा। इससे बाहर आप लोगों को कुछ नहीं आएगा आयत में। और COMMENT करिए किसी और चैप्टर के लिए पढ़ाने के लिए, तो हम COMMENT करिएगा तो हम पढ़ा देंगे, लेकिन व्यूज बढ़ना चाहिए भाई। धन्यवाद साथियों।